हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नाम नबील है। सिर्फ डेढ़ हज़ार रुपये में gaming earbuds ultra low latency वाले नॉइज़ की तरफ से ये आज मैं चेकआउट करने वाला हूँ। इसकी अनबॉक्सिंग और इसका रिव्यू अपने सारे इंप्रेशंस में आपको बताऊंगा। इसमें वाटर प्रूफिंग भी है, लॉन्ग बैटरी लाइफ भी है, बहुत सारे क्लेम्स है, लेकिन ऑडियो कैसे निकल के आती है, गेमिंग में क्या इसका आउटपुट निकल के आता है, जो Low Latency ये बोल रहे हैं, ये सारी चीज़ें हम आज चेकआउट करने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहले अनबॉक्स करते हैं, उसके बाद मैं अपना रिव्यू आपको देता हूँ। तो ये है गाइस नॉइस के combat Bluetooth gaming neck band का बॉक्स। सामने से कुछ इस तरीके से दिखता है। अगर हम पीछे से देख ले तो इसके कुछ फीचर्स दिए हुए हैं, जैसे ultra low latency, insta charge यानी कि रैपिड चार्जिंग हो जाएगी, I P X five water resistance, U S B C charging, twenty four hours का प्ले टाइम और डुअल माइक्रोफोन। यहाँ पे इसकी प्राइस दी हुई है तकरीबन चार हज़ार रुपये, लेकिन आपको ये डेढ़ हज़ार रुपये में मिल जाता है। बॉक्स के अंदर आपको कुछ ईयर टिप्स मिल जाते हैं सिलिकॉन वाले, एक टाइप सी वाला चार्जिंग केबल मिलता है जिससे आप इसको फास्ट चार्ज कर सकते हैं, नॉइस के कुछ डॉक्यूमेंट्स और आखिर में देखने मिलते हैं ये गेमिंग EarBuds. अब ये नेक बैंड स्टाइल में है और कंप्लीटली जो है गेमिंग वाला यहाँ पे लुक इन्होंने देके रखा है। अगर आप ठीक से देख पा रहे हो तो यहाँ पे आपको ये ट्रायंगल शेप के बटन और फिर सेंटर में जो है एक राउंड बटन है, तो volume up down play pause सब यहीं से आप कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं आप ये रबर वाला जो एक लिड दिया है, इसके अंदर आपका टाइप सी वाला चार्जिंग पोर्ट है। तो यहाँ पे इसको थोड़ा वाटर प्रूफिंग प्रोवाइड करने के लिए ये सारी चीजें दी हुई है। यहाँ पे एक और बटन है जिससे आप जो Ultra Low Latency मोड है उसमें इसको डाल सकते हैं। इस नेक बैंड वाले EarBuds के अंदर दोस्तों दो जो है माइक्रोफोन दिए हुए हैं, तो यहाँ पे आपको नॉइस कैंसिलेशन वगैरह मिल जाएगी। EarBuds की बात करें दोस्तों तो कुछ इस तरीके से आपको देखने मिल जाते हैं और यहाँ पे इनका शेप जो है और डिजाइन थोड़ा अच्छा लग रहा है, गेमिंग टाइप का लग रहा है। और यहाँ पे कुछ एलईडी Lights भी है, तो ऑन करेंगे तो हमको समझ में आएगी कैसी है ये। सेंटर वाले बटन को प्रेस एंड होल्ड करने पर ये ऑन हो जाता है और ज़्यादा देर तक होल्ड करने पे ये जो है पेयरिंग मोड में चला जाता है। अब यहाँ पे मेरा ये iPhone है, इसके साथ मैं इसको पेयर करता हूँ तो ब्लूटूथ में चला जाऊंगा। यहाँ पे आ गया इसका नाम और यहाँ पे इसको क्लिक करते ही इंस्टेंटली ये पेयर हो गए। नॉर्मल मोड में यूज़ करने पे इसके बड्स में कोई भी लाइट नहीं आती, लेकिन जैसे ही ये Ultra Low Latency वाला मोड या गेमिंग मोड को आप प्रेस करते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं आप ब्लू कलर की एलईडी लाइट आ जाती है और यहाँ पे आपके कान में बोल भी देगा कि गेमिंग मोड जो है आपका एक्टिव हो गया है। और यहाँ पे ये जो नॉइस का लोगो है ये भी जो है ग्लो करने लगेगा और यहाँ पे ये बैंड का इस साइड पे भी जो नॉइस का लोगो है ये भी ग्लो करेगा। तो गाइस अनबॉक्सिंग और सेटअप के बाद इसको मैंने जो है काफ़ी टाइम यूज़ करके देखा। इसको मैंने तीन पैरामीटर्स पे चेक किया, वो क्या है आपको बताऊंगा। सबसे पहले वेयरिंग कंफर्ट की बात कर लेते हैं, तो इसको पहनना बहुत ही ईजी है। इस तरीके से आप उसको अपने नेक में डाल सकते हैं और इसको अपने कान में आप पहन सकते हैं। गिरने का तो सवाल उठता ही नहीं है, तो इसका वो हेड शेक टेस्ट करके मेरा सर दुखा के फ़ायदा नहीं है, क्योंकि ये आपके नेक पे रहेगा। अगर कान में से गिर भी जाता है तब भी जो है आपके नेक में से ये गिरेगा नहीं। और वैसे ये इन ईयर टाइप के EarBuds है, तो इस टाइप के बड्स जो है ये कान में से गिरते नहीं है। आप स्पोर्ट्स एक्टिविटी करो, कुछ भी करो तो आपको इशू नहीं होगा। और I P x five की वाटर रेजिस्टेंस है, I P sixty eight वगैरह तो नहीं है, लेकिन वाटर रेजिस्टेंस है I P x five का। तो यहाँ पे आप जो स्वेट वगैरह है या लाइट रेन में भी इसको यूज़ करेंगे, स्पोर्ट्स एक्टिविटी के लिए यूज़ करेंगे तो ये ख़राब नहीं होने वाले। अब यहाँ पे इसकी जो ऑडियो क्वालिटी है उसके ऊपर आ जाते हैं, उसके बाद गेमिंग की बात करेंगे, माइक्रोफोन की बात करेंगे। तो यहाँ पे मैंने इसको पहनकर लाउड म्यूजिक भी सुन के देखा तो म्यूजिक की जो क्वालिटी वो अच्छी है, डेढ़ हज़ार रुपये के लिए काफ़ी अच्छी है। और एक्सट्रीमली लाउड म्यूजिक जो होती है, जो एकदम मैक्सिमम वॉल्यूम पे हम प्ले करते हैं, उसमें ये ईयरबड जो है फटते नहीं है, तो ये एक अच्छी चीज़ है। मतलब डिसेंट आउटपुट आपको म्यूजिक में, ऑडियो क्वालिटी में इन ईयरबड्स के साथ जो है आसानी से मिल जाएगा, कोई इशू इसमें आपको नहीं आएगा। सेकंड चीज़ जो यहाँ पे मैंने टेस्ट किया दोस्तों वो गेमिंग है। BGMI खेल कर देखा इसके साथ, और इसका जो ये Low Latency वाला मोड है ये एक्चुअल में काम करता है। तो यहाँ पे इन्होंने ये बटन दे के रखा है, इसको आप प्रेस करेंगे तो ये Low Latency मोड में चला जाता है और गेमिंग मोड करके आपके कान में ये बोलेगा अभी गेम ऑन करके। और यहाँ पे देख सकते हैं आप ये Lights भी आपके जो है जल जाते हैं, तो इससे आपको थोड़ा वो कूल इफेक्ट भी आ जाता है और Low Latency मिल जाती है। तो मैंने BGMI खेल के देखा, वैसे मुझे Low Latency मोड और नॉर्मल मोड के अंदर दोनों में ही लेटेंसी नहीं देखने मिली, which is a good thing. तो अगर आप गेमिंग के लिए ईयरबड्स देख रहे हो Low Latency वाले, तो इनके लिए आप जा सकते हो, यहाँ पे आपको कोई इशू इसके अंदर लेटेंसी वगैरह का नहीं आएगा। अब तीसरी और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ दोस्तों, इसकी माइक्रोफोन की क्वालिटी कैसी है। इसमें डुअल Mic दिया आपको मैंने बताया था, एक साइड पे दो Mic दिए हुए हैं, तो इसकी माइक्रोफोन की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। मुझे इसकी माइक्रोफोन की क्वालिटी अच्छी लगी, मैंने इससे कॉल्स करके देखा, लोगों से बात करके देखा। और मैं जब कॉल्स करता हूँ, मैं टेस्ट कैसे करता हूँ, माइक्रोफोन की क्वालिटी बता देता हूँ आपको। मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, मेरा जो iPhone होता है उससे मैं कॉल लगाता हूँ और ये ईयरबड्स पहन के बात करता हूँ, फिर उसके बाद iPhone का नॉर्मल जो कॉल होता है वैसा करके देखता हूँ सेम कॉल के ऊपर, और तीसरा जो है मैं स्पीकर पे डाल के देखता हूँ। तो वहाँ पे मैं क्वालिटी कंपेयर करके बोलता हूँ, क्योंकि ये काफ़ी एक महंगा Phone है और इससे अगर सिमिलर क्वालिटी भी निकल के आती है, थोड़ी उन्नीस बीस कम भी रहती है, तब मैं इसको अच्छा मानता हूँ। तो यहाँ पे इसकी जो क्वालिटी है वो डिसेंट निकल के आई है। स्लाइटली आपको वॉल्यूम लो लग सकता है सामने वाले को जब वो आपसे बात कर रहा है तब, लेकिन ओवरऑल अच्छी क्वालिटी है इन ईयरबड्स की। तो Noise Combat जो है दोस्तों, अगर आपको लेना है you can definitely go for it. पंद्रह सौ रुपये में मेरे हिसाब से काफ़ी वैल्यू फॉर मनी है, अगर आप गेमिंग के तरफ ज़्यादा इंक्लाइंड है तब। तो यही था दोस्तों हमारा छोटा सा रिव्यू नॉइस के कॉम्बैट का। अगर आपको लेना है तो Amazon पे मिल रहा है, may be limited time deal है पंद्रह सौ वाली, बाद में इसका प्राइस थोड़ा बहुत बढ़ सकता है, तो you can check it out. मैंने डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया हुआ है, अगर आपको परचेज करना है आप कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको आज का वीडियो हमारा पसंद आएगा, पसंद है उसको लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Good bye.